मशकार मरप्रिया बिहार न्यूज में आपका स्वागत है खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक मज़र सुर्खियों पर बिहार में इंटरपास शात्रों को ग्राजबेशन में दाखले का मिलेगा तरेकी समय जमीन में दाखर खारज मामले में कल से होने जा रहा है एहम वर्लाव बिहार बोड मैर्कर का रिज़र जारी करने की शुरु होई तयारी होली के बाद बिहार से लोटने में नहीं होगी कोई परिशानी मम्ता बानरजी ने बिहार यूपी के लोगों को बताया गुंडा अब चले बढ़ते हैं बिहार की बड़ी ख़बरों की और विस्तार से बिहार में इंटरपास शात्रों को ग्राजबेशन में दाखले का मिलेगा तरेकी समय बिहार बोड ने बारही के चात्रों का रिजर्ट जारी कर दिया है लेकिन चात्रों को सनातक के नए सत्र में अटमिशन लेने के रिए तीन महीने का तिरिक्त इंतिजार करना पड़ेगा खबरों की माने तो तिलका मांजी भागलपुर युनिवर्सिटी की प्रक्रिया शुरू कर जल से जल सनातक में नावांकन कराना चाहेंगे इस तरह शात्रों के पास लगभग तीन महीने का तिरिक्त समय बचा है हालाकि सिक्षकों ने इस दौरान सभी छात्रों से शौट टर्म कोर्स पर ध्यान देने की बात कही है जिसके तहर सभी छात्रों ने कम्प्यूटर से जुड़े सिल्क उद्योग से जुड़े या फिर कोई अन्य तरह के कोर्स की तैयारी करने की बात कही गई है इसको लेकर कल से लागो हो जाएगा जिसके तहट अब बिहार में रजिस्ट्री के समय साथ में म्यूटेशन का काम भी शुरू हो जाएगा इसको लेकर जमीन मालिक को ऑन्लाइन या ओफलाइन माध्यम से आवेधन करने की कोई जरूरत नहीं होगी इसकी वज़े से अब जमीन खरीदारों को म्यूटेशन के जंजट से मुक्ति मिल जाएगी हाला कि अभी यह सुधा उन्ही खरीदारों को मिलेगी जो जमा बंदीदार से खरीदेंगे जिसके तहट अब वो किसी ऐसे वारिस से जमीन खरी देंगे जिनके नाम म्यूटेशन नहीं है तो पुरानी विवस्था से ही आविदन करना होगा विवार बोर्ड मांटरे का रिजल जारी करने की शिर हुई तयारी विवार बोर्ड मांटरे की परिक्षा के परिणाम की खोशमा जल से जल्ध की जा सकती है जानकारों की माने तो इस साल के परणाम इस हफ़ते जारी हो सकते हैं इसको लेकर 26 मार्च को ही 12 वी रिजल्ट को जारी करने के दौरान बिहार बोड की अध्यक्ष आनंद किशोर ने संकेत दे दिये थे और बताया था कि मैट्रिक परिक्षा 2021 के परिक्षा फल अप्रील के पहले सब्ता में जारी किये जा सकते हैं यानि की 5 अप्रेल तक मैट्रिक रिजल्ट जारी किये जा सकते हैं बोर्ट की माने तो मुल्यांकन का काम पूरा हो चुका है और फिलहाल उसे सर्वर पर अपलोट करने समें दूसरी महत्वपूंट चीज़ों की जा रही है हाला कि होली के दौरान इस बार किसी सामाजी कारिक्रम की धूम तो देखने को नहीं मिली मगर बिहार वासियों ने रंगों के इस्तियोहार को खूब अच्छे से मनाया अलाके इस बार होली की धूम राजुनेयतिक गलियारे में भी देखने को नहीं मिली मagर होली के दिन मुख्यमंतरि नितीशकोमार का अलग ही अंदाज नजर आया शाम के मक्त मुख्यमंत्री नितीश कुमार खुद ही जदियू के कुच्चुनिंदा नेताओं के घर पहुच के जिसके बाद मुख्यमंत्री नितीश कुमार जदियू के प्रदेश अध्यक्ष रह चुके राजुसभास सांसद वशिष्ट नारायन सिंग के आवास पर पहु देखने को मिल रही है वहिराजु के ज्यादतर हिस्तों में 35-38 डिक्री सेल्स या स्तापमान दर्च किया जा रहा है। पतना हाई कोट में PIL दायर बिहार में भहिलाओं को ईव टीजिंग से बचाने के लिए सरकार ठोस नीती के साथ काम करने की तैयारी कर रही है। करने का निर्देश दिया था। होली के बाद बिहार से लोटने में नहीं होगी कोई परिशानी। होली का त्याओहार खत्म हो चुका है। बिहार आए लोग घर जाने की तैयारी में है। हाला कि कई लोगों को घर वापसी में ट्रेन में जगह नहीं मिलने की परिशानी का सामना करना पड़ता था। मगर इस बार ऐसा नहीं होने वाला है। भारती रेलवे ने यात्रियों की सुविधाओं को धियान में रखते वे। यह बताया है कि बिहार से गुजरने वाली ज्यादत ट्रेनों में अभी भी सीट भारी मात्रा में खाली है। रेलवे की माने तो कोरोणा के कारण इस बार त्योहार के दोरान सफर करने में कमी देखी गई थी। यही कारण है कि वापस लोटने वालों की संख्या भी कम है जिसके तहत अब सभी यादरी दिली, मुंबई समेच सभी महानगरों में वापसी के लिए आसानी से टिकेट कटवा सकते हैं। तो रंधीर सिंग की जान सोते हुए ही हिरदरगती रुकने के कारण हुई है जिसके बाद उनके पार्थिफ शरीर को विहार लाए गया जहां उन्हें अंतिम विदाई दी गई। मेरी कमजोरी भी मेरे अंदर संघर्ष की प्रेड़ना थी उन्होंने आगे कहा कि मेरी माने काफी कश्ट से हम सभी को इस मुकाम तक पहुँचाया है। मा हमेशा ही मेरी यादों में जीवित रहेंगी मा है तो सारा संसार अपना है मा नहीं तो सब अंजान है मा ही मेरी पहचान है। ममता बैनर जी ने बिहार यूपी के लोगों को बताया गुंडा पश्रिम बंगाल विधानसभा चुनाफ में बिहार और बिहारी लोगों की चर्चा खूब हो रही है। ममता बैनर जी ने आरोप लगाया है कि भाजपा बिहार और यूपी से गुंडे को लाकर बंगाल चुनाफ को प्रभावित करवाना चाहती है। करने के लिए BCCI से कड़े प्रतिबंधों का सामना करने की समभावना है। BCL पत्ना में 20-26 मार्श तक आयोजित किया गया था। इस टूडामेंड में 5 फ्रेंचाइजीज अंगिका, एविंजर्स, भागलपर बुल्स, दर्भंगा दाइमेंड्स, गया गलेडियेटर्स और पत्ना पाइलिट्स थी। जिसे यूरोप पोर्ट चानल वर प्रकाशित भी किया गया था वहें इस लीग में दर्भंगा दाइमेंड्स टीम और जास्टेडिया में खेले गए फाइनल दे चैंपियन बनकर उभरी थी। जिसके बाद ही रनबीर लंबे समय बाद मीडिया में नजर आए है। जिसके बाद प्रभावितों की संख्या एक करोड बीस लाग के पार पहुच गई है। 211 लोग की जान चले गई है जिसके बाद अब तक कुल मिला कर 1.6-2 लोगों की जान दा चुकी है। महाराष्ट्र की स्थिती सबसे जादा खराब नजर आ रही है। महाराष्ट्र में बीत दिन के पिश्टे 24 घंटे में 31,643 मरीज पॉजिटिव पाई गये है। भारतिय महिला करके टीम की T20 कप्तान हर्मन प्रीत कौर हुई कोरोना पॉजिटिव भारतिय महिला T20 टीम की कप्तान हर्मन प्रीत कौर कोबिट-19 टेस्ट में पॉजिटिव पाई गई है। आज खेला गया था।